Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम फिर से आपके लिए लाए हैं बहुत ही यूज़फुल वीडियो जो आपको बहुत ही काम के होने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, फुल वॉच करिएगा। तो यहाँ मेरी पहली टिप है अनार को लेके। तो जब भी हम अनार को छीलने चलते हैं ना, तो पहले इसको बीच में से कट कर लेते हैं, जो कि बहुत गलत तरीका है। अगर आप ऐसे कट करेंगे तो आपके जो दाने होते हैं ना, वो भी कट जाते हैं साथ में, और उसमें से जूस निकलने लगता है, जिससे बहुत सारे वेस्ट हो जाते हैं जूस। तो उस हमें क्या करना है कि पहले अनार को ऊपर से ऐसे कट कर लेना है, और इस तरह से आप अनार काटेंगे ना तो बहुत जल्दी कटेगा भी, क्योंकि अनार को छीलना भी एक बहुत बड़ा काम ही होता है। इसको छीलने में टाइम लगता है। इसके दाने सब लोग निकालना पसंद भी नहीं करते हैं। लोग सोचते हैं कि कोई निकाल के दे दे तो हम खाएं। तो अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आप मिनटों में कई सारे अनार छील सकते हैं एक साथ। तो यहाँ देखिए ऐसे से चीरे लगा लेने हैं। तो मैंने चार से पाँच चीरे लगा दिए हैं। आप चाहें तो और भी लगा सकते हैं, नहीं तो कम भी लगा सकते हैं। अब हम इसको ऐसे निकाल लेंगे और देखिए यहाँ पे एक एक जो फाकी है ना वो अलग हो जाएगी। और आप क्या करें, फिर एक एक निकाल के आप इसमें से अब दाने निकाल लें। तो इसमें एक भी अनार के दाने वेस्ट नहीं होंगे, सारे निकल आएंगे आसानी से और जल्दी निकल आएंगे। तो अगर आप इस तरीके से करते हो तब तो सही है, ना करते हो तो इस तरीके से आप अनार को ज़रूर छीलिए। तो देखिए यहाँ पे कितनी फटाफट अनार यहाँ पे तैयार हो गए हैं और इसमें कोई भी वेस्ट भी नहीं होगा। अनार के दाने तो अलग हो गए हैं, लेकिन उसके बाद क्या होता है कि जो उसके छिलके होते हैं हम उसको फेंक देते हैं। तो इसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बहुत खांसी आ रही हो ठंडी के मौसम में तो आप एक छोटा टुकड़ा लीजिए, अपने मुंह में रखिए, इसको थोड़ा सा चबा लीजिए, देखिएगा खांसी आपकी मिनटों में दूर हो जाएगी। तो यहाँ मेरी अगली टिप है, ऐसे स्वेट शर्ट या स्वेटर आप इसकी जगह कुछ भी ले सकते हैं। तो ये मेरा स्वेट शर्ट है बच्चे का। तो क्या होता है कि बच्चे हों या बड़े हों, अगर हम सही से फोल्ड ना करें कपड़े तो हमारे बहुत जगह ले लेते हैं और हमें कहीं बाहर जाना हो तब तो और भी दिक्कत होती है, क्योंकि हमें कम जगह में ढेर सारे कपड़े रखने होते हैं। तो आज मैं इसको फोल्ड करने का एक अलग तरीका बताऊंगी। जो आप फोल्ड करेंगे ऐसे ना तो बहुत ही कम जगह में आपका स्वेटर या बच्चों के कपड़े या आपके एक तरह से बहुत अच्छे से सेट रहेंगे। तो पहले आप ऐसे कर लीजिए कपड़े को, और फिर क्या करना है कि बाजू को ऐसे नहीं करना है, ऐसे करके फिर ऐसे फोल्ड कर देना है। इस तरीके से आप कर लीजिए। फिर जो नीचे का भाग है ना उसको ऐसे बीच में ला के रखिए और फिर जो ऊपर का जो हिस्सा है वो खुला रहता है, तो उसमें आप क्या करिए कि इसको पूरा ऐसे डाल दीजिए। तो देखिए यहाँ पे ऐसे हम डाल देंगे ना, अब ये एक, एक पैकेट की तरह बन जाएगा आपका। ये कहीं भी रखेंगे ये खुलेगा भी नहीं, आसानी से एक जगह रहेगा और कम जगह भी लेगा। तो आप इस तरह से फोल्ड करेंगे ना, चाहे बच्चों के हो या बड़े के हो, तो बहुत ही आसानी होगी। तो देखिए ऐसे ही मैंने सारे फोल्ड करके रखे हैं और ये बहुत ही अच्छा भी लगता है देखने में। तो ये आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये नहीं पता होगा तो ऐसे ही आप फोल्ड करिए, आपको भी अच्छा लगेगा।
तो अब यहाँ पे मैं जीन्स को फोल्ड करना बताऊंगी, जो कि बहुत ही कम जगह में आपकी जीन्स आ जाएगी, चाहे मोटी हो या पतली हो, और आपको फोल्ड करना भी आसान लगेगा। क्योंकि जीन्स जो होती है ना वो मोटी होती है, फिर हम उसको फोल्ड करते हैं तो वो अच्छे से होती नहीं है। तो हमें क्या करना है कि जीन्स को पहले ऐसे कर लेना है। थोड़ा सा मैंने ऊपर से नीचे की तरफ फोल्ड कर लिया है। इसके दोनों पैर के जो है ना वो सीधे रखने हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसके नीचे वाला हिस्सा लेके इसमें डाल देंगे। तो इसी तरह हम दोनों में करेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए दोनों में इसको ऐसे करके डाल दिया है। तो आप ध्यान से देखेंगे ना तो आपको पता चलेगा। हो सकता है कि पूरा कवर ना कर पा रहा हो मेरा कैमरा। तो अब देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा कि मैंने कैसे इसको फोल्ड किया है। तो अंदर मैंने इसको डाला है। अब हम क्या करेंगे कि साइड से इसको ऐसे कर देंगे और इस तरीके से आप रखेंगे ना तो आपका जीन्स खुलेगा भी नहीं, चाहे आप प्रेस करके रखते हो चाहे जैसे भी, एक तरह से ऐसे ही सेट रहेगा। तो यहाँ देखिए मैंने इसको कर लिया है। अब ऐसे फोल्ड करके हम कहीं भी रखेंगे, बहुत ही कम जगह लेगी। तो इसी तरह मैंने बाकी के भी जीन्स ऐसे कर लिए हैं। और अगर ये कोई उठाएगा ना तो जैसे होता है कि ऐसे हम उठाते हैं तो जीन्स खुल जाती है, तो ये खुलेगा भी नहीं और कम जगह भी लेगा। तो I hope आपको ये टिप अच्छी लगी होगी। तो यहाँ मेरी अगली टिप है कुकर के ढक्कन को लेके। तो जब भी हम ढक्कन में कुछ लगा के बनाते हैं, दाल चावल कुछ भी, तो कभी-कभी होता है कि जो ये होल होता है ना, यहीं से हवा निकलने लगती है और ये पकता नहीं है, या तो अंदर से जल जाता है खाना। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि एक छोटी सी आटा की लोई ले लेनी है और इसी पे लगा देना है। आप देखेंगे कि जो यहाँ से प्रेशर या हवा निकल रही थी ना, अब वो बंद हो जाएगा और आपका खाना बहुत अच्छी तरह से पकेगा और सीटी भी आने लगेगी। तो ये एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा अगर आपके पास ये दिक्कत होती हो तो। और इसको आप रखने से पहले ना ये भी कर सकते हैं कि इस आटे को थोड़ा सा गैस के नीचे रख दें तो ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा, नहीं तो ऐसे भी आप रख सकते हैं, ये गिरेगा नहीं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो, तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, कौन सी टिप आपको अच्छी लगी, और अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपनी फैमिली में, फ्रेंड्स में। और मेरे चैनल पे हमेशा ऐसे ही वीडियो आते हैं तो उसके लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। Thank you for watching.